जब बिना किसी तैयारी के हड़बड़ी में भर्ती का विज्ञापन निकाल दिया जाता है तो इसी प्रकार के मामले सामने आते हैं। 22 जुलाई 2023 यानी आज ही के दिन ये पटना से न्यूज आर्टिकल प्रकाशित हुई है, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। बिहार में हो रही शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में ग्यारहवीं और बारहवीं में सत्तावन हज़ार पद हैं और मात्र अड़तीस हज़ार आवेदन आए हैं। इसमें पूरी तरीके से कमी राज्य सरकार की है, क्योंकि जो एस टी टी पेपर टू मांगा गया है वो अधिकांश अभ्यर्थियों के पास है ही नहीं, जिसके आधार पर वो आवेदन करेंगे। क्योंकि अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को पात्र तो मान लिया गया है, लेकिन एस टी टी के पेपर अदर स्टेट छोड़िए, बिहार के राज्य के खुद के अभ्यर्थी जो बिहार के मूल निवासी है वो आवेदन करने से वंचित रह जा रहे हैं, क्योंकि 2019 के बाद से एस टी टी की परीक्षा का आयोजन ही नहीं हुआ है। अपनी इस गलती को स्वीकारते हुए अब राज्य सरकार एस टी टी की परीक्षा कराने के लिए आगे बढ़ रही है, लेकिन वो इस भर्ती के लिए नहीं बल्कि आने वाली भविष्य की भर्ती के लिए। राज्य सरकारों में होने वाली राज्य स्तर की जो शिक्षक भर्ती होती है वो पंचवर्षीय योजना होती है, ये किसी से भी छुपी नहीं है, चाहे किसी भी राज्य का मामला आप उठा करके देख लीजिए। अब 2023 में भर्ती हो रही है तो कब भर्ती होगी इसको लेकर भी संशय रहेगा कि पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल कब होगी ये भर्ती, ये भी एक तरीके से संशय का विषय बना रहता है। झारखंड में आप देख लीजिए 2016 में लास्ट बार वहाँ की टेट परीक्षा हुई थी, उसके बाद से भर्ती ही नहीं हुई है। सात साल आठ साल से ये, ये वहाँ की टेट की बात हो रही है और भर्ती 2013 में हुई थी। 10 साल हो चुके हैं झारखंड में भर्ती को लेकर के। इसी प्रकार से जो ये नया एस टी टी होने जा रहा है उसके बारे में ये जानकारी दी जा रही है कि आने वाली शिक्षक भर्ती में, भविष्य की शिक्षक भर्ती में ये पात्रता से संबंधित अभ्यर्थी की संख्या कम ना पड़े, इसलिए एस टी टी की परीक्षा होने जा रही है। और इसके लिए जो बिहार शिक्षा समिति होता है उसको प्रपोजल भेजा जाएगा। देखिए इसके बारे में क्या कुछ कहा गया है। प्लस टू शिक्षक भर्ती के योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल रहे हैं। बीपीएससी ने एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की वैकेंसी निकाली है। इसमें से कक्षा ग्यारह बारह में शिक्षकों के सत्तावन हज़ार छः सौ दो पद हैं, लेकिन आवेदन मात्र अड़तीस हज़ार ही मिले हैं। आवेदन की तिथि खत्म हो चुकी है। विलंब शुल्क के साथ आवेदन का अंतिम मौका शनिवार तक यानी आज ही का है। पद के अनुसार आवेदन में अभी उन्नीस हज़ार से अधिक गैप हैं। इससे साबित होता है कि पद की तुलना में S T T secondary eligibility test उत्तीर्ण लोगों की पर्याप्त संख्या नहीं है। इसलिए अगले छः माह के अंदर कक्षा नौ से बारह तक शिक्षक बनने की पात्रता परीक्षा एस टी टी आयोजित होगी। ऐसा इसलिए कि आगामी शिक्षक भर्ती के लिए पर्याप्त संख्या में योग्य अभ्यर्थी मिल जाए। गणित, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत सहित अन्य विषयों में एस टी टी आयोजित करने के लिए शिक्षा विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है। अगस्त में प्रस्ताव बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को भेज दिया जाएगा।
विभाग सीटों की संख्या नहीं देगा। आशा है कि सितंबर अक्टूबर में बीएसईबी विज्ञापन जारी करेगा। एसटीटी पास होने के लिए न्यूनतम अंक सामान्य के लिए 50 प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग के लिए 45 प्रतिशत और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए बयालीस दशमलव पाँच प्रतिशत और दिव्यांग और एस सी एस टी के लिए 40 प्रतिशत लाना जरूरी है। ठीक है, तो यहाँ पर ये सभी स्थिति है। दो प्रकार के पेपर होते हैं एसटीटी के। पहला एसटीटी पेपर वन जो कि 9 से 10 के लिए टीचर बनने के लिए मान्य है और एसटीटी पेपर टू जो कि ग्यारह के बाद ग्यारह और बारह के टीचर बनने के लिए जरूरी होता है। ठीक है, देखिए एसटीटी की पेपर अंतिम बार जो हुआ था 2019 में हुआ था और उसका रिजल्ट दो साल बाद 2021 में घोषित किया गया। अब जो पात्रता परीक्षा होती है उसको लेकर के दो दो साल लग जा रहे हैं, तो शिक्षक भर्ती कितने साल में आएगी अब आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हड़बड़ी में ये सभी चीज़ें की गई हैं। सरकार के पास पूरे आंकड़े थे कि 2019 में कितने अभ्यर्थी सम्मिलित हुए और कितने अभ्यर्थी उसमें सफल घोषित किए गए। जब हमारे पास इतने भारी संख्या में पद थे तो क्या हमारी मंशा है कि इन पदों को भरा जाए? जाहिर सी बात है, जब हमारे पास वो योग्य अभ्यर्थी नहीं है, वो एलिजिबिलिटी रखने वाले अभ्यर्थी नहीं है, तो हमें पहले वो एलिजिबिलिटी हासिल कराना चाहिए था, ना कि शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करना। एक दो महीने अगर लेट भी हो जाता शिक्षक भर्ती तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, एटलीस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार तो मिलता। तो ये सभी बातें हैं जिसको लेकर के अब शिक्षा विभाग सजग है और आने वाली शिक्षक भर्ती जो कि कब होगी किसी को पता ही नहीं है, उसको लेकर के तैयारियां शुरू हो चुकी हैं कि उसमें कहीं एसटीटी की वजह से हमें कम अभ्यर्थी ना मिले। इन सभी मामलों पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।